दोस्तो जब भी आप एक फुन से दूसरे फोन में होचपोड लेना चाहते हो उस टाइम के होता है जो उस फोन का पासूड है होचपोड का ऐँख भूल जाते हो लेकिन आज में यही बताऊंगा कि बहुत लोग यही गलती कर लेता है hotspot का password ही उसको पता नहीं होता है दूसरे phone में net connect करने के लिए तो यही इस hotspot का password आप कैसे पता कर सकते हो आपके phone में या दोस्त के phone में जिस phone से आप hotspot लेना चाहते हो तो इस वीडियो को देखो इस वीडियो से आपको पता से लेगा कि hotspot का password कैसे पता करते हैं तो दोस्तो आपको फिर से स्वागत करता हूँ, आपका ही सेटो सनले एफ्स की दिनिया में, दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्त, आपका भाई आशिफ, तो बीड़ा डेक्श करें चलो देखते हैं, लेच्ट गेट स्टार्टेट दोस्तो वीडियो को आगे बनने से पहले एक रिक्वेश्ट करता हूँ, जो वीडियो देख रहे हो, वीडियो को लाइक करता है, और सनले को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो जल्द इसे सब्सक्राइब करके, इसके साथ जो बेल है, ये ओल बेल पे आपको पता, तो होच्पोट का पासूट पता करने के लिए सब से पहले आपको, आपके फोन या जिस भी फोन से आप होच्पोट ले रहे हो, उस फोन की सेटिंग पर जाना होगा, जाने की बाद सार्च सेटिंग पर आपको होच्पोट लिखके सार्च करना होगा, जैसे होच्प है आगबल ऑप्शन में कलिक करना होगा अगर कोई भी इस तरह का हाड़ पास्वूड है तो इस पास्वूड को यहाँ पे हटा दो हटा के कोई इजी पास्वूड दे दो जैसे में 1234 यह देखको अभी यही पासूड है आप सेट अब पास्वूड पे जाओ इसमें आभी देखो 1234 कर सकते हो और पासूड देके फिर दोसरा फोन में आप नेट आसानी से कनेक्क कर सकती तो दोस्तों ऐसे कि आभी मिने आपको लाइब दिखाया बिल्कुल इसी तरह से आम भी आपके फोन में इसी सेटिंग से हच्पोड का पासवर्ड इसी तरह से पता कर सकते हो तो दोस्तों अगर आपको यह पसंदर वीडियो से थोड़ा प्याल पूल लगा तो वीडियो को ल हाओ वीडियो पया मैंना रहान यहाँ मार अ